हेलो फ्रेंड, क्या आप भी अपने घर में चूहों के आतंक से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं? चूहों ने सालों से आपके घर में डेरा जमा रखा है और वो आपके घर से जाने का नाम नहीं ले रहे हैं। तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही यूजफुल रेमेडी जो कि हम घर में बना करके तैयार करेंगे। इसका इस्तेमाल करते ही चूहा आपके घर से ऐसे गायब हो जाएंगे जैसे कि वो कभी आपके घर में थे ही नहीं, आपके घर का रास्ता भूल जाएंगे। तो हेलो एवरीवन, अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक प्यारा सा कमेंट बिल्कुल करना मत भूलिएगा कि आप मेरी वीडियोस कहाँ से देख रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग से रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। अगर आप लोग वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप लोगों को पता पड़ेगा कि हमने इस रेमेडी में किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड यहाँ पे हमने ले लिया है एक गिलास। तो आप गिलास की जगह कप या कटोरी किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए इसमें हमने ले लिया है पानी, तो ये आधा ग्लास पानी है, या फिर आप अपने आवश्यकता अनुसार मतलब जितना भी आपको ज़रूरत है आप उतना इसको बना सकते हैं। फिर इसमें हमने देखिए कपूर की दो गोलियां डाल दिया है। अगर आप जितनी मात्रा में पानी ले रहे हैं उस, उसी हिसाब से कपूर का इस्तेमाल करिएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने आधी गिलास पानी लिया है तो हमने दो छोटे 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 कपूर का इस्तेमाल किया हुआ है। कपूर को हम पानी में डाल देंगे। कपूर पानी में बहुत ही अच्छी से घुल जाता है। फिर क्या करेंगे, यहाँ हम ले लेते हैं शैम्पू। तो मैंने यहाँ पे जो शैम्पू हम डेली वेयर में बाल वाश करते हैं ना, वही शैम्पू का इस्तेमाल किया है। तो आप चाहें तो शैम्पू की जगह डिटर्जेंट पाउडर ले सकते हैं। आप कोई सा भी शैम्पू या कोई सा भी डिटर्जेंट पाउडर ले सकते हैं, क्योंकि इनमें से खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो क्या होता है ना, ये जो हमारे लिए खुशबू होता है ये चूहों के लिए बहुत बड़ा कारण होता है उनको घर से भगाने के लिए, क्योंकि फ्रेंड चूहों को खुशबू वाली चीज़ बिल्कुल भी नहीं पसंद होती है। आप क्या करेंगे, देखिए हमने यहाँ पे कपूर डाल दिया है, हमने यहाँ पे शैम्पू डाल दिया। अब हम इसमें डाल देते हैं पीपरमिंट का तेल। तो अगर आपके पास पीपरमिंट का तेल नहीं है, वो पीपरमिंट का तेल होता है ना, उसमें खुशबू बहुत ही ज़्यादा होती है, अगर आपके पास पीपरमिंट का तेल नहीं है तो आप कोई सा भी ठंडा तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे नवरत्न हो गया, वैसे कोई हिमगंगे हो गया, इस प्रकार से किसी भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इन तेलों में क्या होता है ना कि पीपरमिंट मिलाया ही जाता है। अब क्या करेंगे, सारी चीज़ों को डाल करके अच्छे से हम इसको चम्मच से घोल लेंगे, ताकि जो हमने इसमें शैम्पू डाला है और कपूर डाला है वो अच्छे से घुल करके पानी में मिक्स हो जाएं। तो फ्रेंड कमेंट ज़रूर करिएगा कि आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, तो अपने शहर का नाम ज़रूर से ज़रूर शेयर करिएगा कमेंट में। फिर देखिए इसको अच्छे से घोलने के बाद अच्छे से घोल घोल लेंगे। घोलने के बाद हम यहाँ क्या करेंगे, ले लेंगे दिया। तो यहाँ पे दिए का इस्तेमाल हम करेंगे। आप चाहें तो कोई कटोरी भी ले सकते हैं, लेकिन कटोरी फंसाने से कोई भी मतलब नहीं है। तो इस प्रकार से दिए हमारे घर में वेस्ट पड़े रहते हैं। तो क्या करेंगे, दियों को हम ले लेंगे और जितने भी मात्रा में आप जहाँ जहाँ जिन जिन कोनों में रखना चाहते हैं तो आप उसी प्रकार से दियों को ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे चार से पाँच दियों का इस्तेमाल किया हुआ था। अब क्या करेंगे, अब हम ले लेते हैं कोई सा कॉटन कपड़ा। तो आप कॉटन कपड़े की जगह कॉटन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मीन्स रुई का, रुई या बाती का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने यहाँ पे देखिए कपड़ा उठाया है और कपड़े को हम इस पानी में डीप करेंगे। पूरा अच्छे से डीप हो जाना चाहिए कपड़ा, ताकि कपड़े में खुशबू बराबर बनी रहे। तो चूहे जो हैं इस खुशबू को, जैसे ही चूहों के नाक में ये खुशबू जाएगी, चूहा आपके घर से इतने कोसों दूर चले जाएंगे, सालों सालों तक कभी लौट कर नहीं आएंगे। वो वाले चूहे तो नहीं आएंगे, अगर दूसरे चूहे आ जाते हैं तो उनके लिए हम दूसरी रेमेडी आपको बताएंगे। तो क्या होता है, देखिए इसको हम इस तरीके से सारा डीप कर देंगे कॉटन। तो अगर आपके पास रुई है तो रुई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए कॉटन को इसमें डुबा करके इस तरीके से हम ले लेंगे, तो इनको हम दियों में रख देंगे। अच्छे से ये भीग जाना चाहिए कपड़ा, ताकि इनमें खुशबू जो है वो बनी रहे। तो क्या करेंगे, यहाँ से हमने चार से पाँच दियों में इसको अच्छे से भर लिया है। क्या करेंगे, देखिए ये जो हमने पानी जो रखा हुआ है इसको क्या करेंगे हम, जब ये सूख जाएंगे, जो हमने दियों में कॉटन रखा हुआ था, जब ये सूख जाएंगे तो हम दूसरे कॉटन लेंगे और इसी पानी में डीप करके उसको फिर से इन्हीं दियों में इस्तेमाल करेंगे। तो क्या होगा, इसको लगातार इस्तेमाल करने से चूहे हमारे घर में फिर कभी भी लौट करके नहीं आएंगे। लेकिन हाँ, इनमें खुशबू बरकरार रहनी चाहिए। अगर ये सूख जाते हैं तो आप इस पानी का इसमें फिर से इस्तेमाल करिएगा या फिर दूसरा कॉटन लेकर के डीप करके फिर से इन दियों में रख दीजिएगा। चूहा इनकी खुशबू से बहुत ही ज़्यादा परेशान होकर के भाग ही जाएंगे। तो इनको हम कहाँ पे रख देंगे, जो हमारे घर के कोने होते हैं ना, जैसे फ्रिज हो गया, वॉशिंग मशीन हो गया, बेड हो गया, इन कोनों में ज़्यादातर चूहे आते हैं और आते ही नहीं, इतनी गंदगी मचा देते हैं चूहे की, बहुत ज़्यादा अपने ही घर में इरिटेशन होने लगती है चूहों की वजह से। तो क्या होता है ना, जो कोने में हमने सामान रखा हुआ होता है वहाँ पे चूहे कुछ ज़्यादा ही आ जाते हैं। तो अब क्या करेंगे हम, देखिए इनको हम कोने कोने में रख देंगे। तो एक हम फ्रिज के कोने में रख देते हैं, दूसरा ये मैंने छोटा सा रैक रखा हुआ था, रैक के कोने में रख देंगे। तो कोनों में रखने से क्या होगा ना कि चूहे जो होते हैं वो दीवार के साइड साइड कोनों में ज़्यादा रहते हैं। बीच में आपने कभी नहीं देखा होगा, बीच रूम में या फिर बीच आंगन में या फिर बाहर, क्योंकि वो कोने कोने से सट के निकल जाते हैं। तो क्या करेंगे कि इनको हम ऐसे ही कोनों पे रखेंगे जहां हमें चूहे ज़्यादा दिखाई देते हैं। आपके घर में आपको जहां चूहे ज़्यादा दिखाई देते हैं आप वहीं इनको रखिएगा। तो क्या होगा ना कि इससे क्या होगा कि आपके घर में चूहे कहाँ रहते हैं ज़्यादा, वो आपको भी नॉलेज है। तो जहाँ मेरे घर में ज़्यादा चूहे मुझे दिखाई दे रहे थे, हमने वहीं पे इनका इस्तेमाल किया है। अब क्या करेंगे, मेन डोर, मेन डोर को तो हम कभी भी नहीं भूलेंगे। मेन डोर पे इनको रखने से क्या होगा ना कि चूहे भाग जाएंगे आसानी से, लेकिन आ नहीं पाएंगे, क्योंकि मेन डोर की साइड से ही चूहे घर में घुसना स्टार्ट करते हैं और भागने के लिए तो चूहे कहीं से भी भाग सकते हैं। तो इनको मेन डोर के दोनों तरफ ही रख देंगे हम। दोनों तरफ रखने से क्या होगा ना चूहा इस साइड से आ सकेंगे और ना ही चूहा इस साइड से आ सकेंगे। तो बहुत ही यूजफुल ट्रिक है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।